Hi winners, I hope you all are well. This side rajeev anand. Welcome to Crypto Marg YouTube channel, crypto का रास्ता। विनर्स, दो प्रोजेक्ट की लगातार वीडियो की डिमांड की जा रही है। Terra LUNC में एक बार फिर से पंप दिखाए, Terra USTC के अंदर एक बार फिर से पंप दिखाए, उसके पीछे क्या रीजन बने हैं, एक तो ये हो गया। दूसरा, Floki Inu के ऊपर डेडिकेटेड वीडियो की हमेशा से डिमांड की जाती है। जैसे जेन crypto की लगातार डिमांड होती है, बिटगेट ब्राइस की लगातार डिमांड होती है। रिसेंटली Floki Inu से रिलेटेड मैंने काफी सारे कमेंट स्टडी किए हैं। यस, बिटगेट ब्राइस से रिलेटेड भी कमेंट बहुत सारे हैं, जेन crypto से रिलेटेड भी कमेंट बहुत सारे हैं। आपको टाइम टू टाइम इन सभी टोकन्स के ऊपर वीडियोस मिलती रहेंगी। लेकिन इस वीडियो में मैं आप लोगों के साथ Floki Inu, Terra LUNC और cryptocurrency मार्केट के अंदर एक नया रेवोल्यूशन की जो शुरुआत हो चुकी है, जिसको हम लोग bitcoin लेयर 2 समझ सकते हैं, bitcoin ऑर्डिनल समझ सकते हैं, उसके बारे में पूरी बात करेंगे। वीडियो को लास्ट तक जरूर देखिएगा क्योंकि ये वीडियो आप लोगों के लिए बहुत ज्यादा इंटरेस्टिंग और फ्यूचर के पॉइंट ऑफ व्यू से काफी अच्छी प्रॉफिट देने वाली वीडियो भी बन सकती है। सो विनर, सबसे पहले देखते हैं Terra Classic LUNC और उसके साथ साथ जो ustc है उसके प्राइस के अंदर। देखिए, लास्ट 24 our में Terra Classic के अंदर भी आप लोगों को बुलिश सेंटीमेंट और एक बहुत अच्छी रिकवरी दिखाई दी है, एक बहुत अच्छा पंप दोबारा से दिखाई दिया है 23% से ज्यादा का, और ustc में भी मोर देन 33% का पंप एक बार फिर से दिखाई दिया है। आईएनआर के टर्म में 3 रुपए के आसपास ustc पहुंच चुका था, अब ये 4.5 रुपए का हो चुका है, 33% का इंक्रीमेंट जो है वो आ चुका है। हालांकि अगर आप इसको कंपेयर करें तो ये इंक्रीमेंट बहुत ज्यादा है। अगर LUNC को आप देखें तो LUNC में भी मोर देन 23% का पंप एक बार फिर से लास्ट 24 our में, या मैं बात करूं पिछले 10 से 12 घंटे में देखा जा रहा है। अब देखिए इसके पीछे रीजन क्या है। ऑलरेडी ट्विटर पर LUNC और ustc का ट्रेंड स्टार्ट हो चुका है और 800 मिलियन ustc burn करने की जो न्यूज है वो कहीं ना कहीं पर सही होते दिखाई दे रही है। मतलब वो जो न्यूज से रिलेटेड प्रपोजल है जो टेरा लूना इकोसिस्टम ने रखा है, वो प्रपोजल अब कहीं ना कहीं एक राइट मूवमेंट की तरफ है। जो टेरा लूना की डेवलपर कम्युनिटी है, डेवलपर कम्युनिटी कहीं ना कहीं पर उसको पॉजिटिव साइन की तरह देख रही है। यही एक सबसे स्ट्रांग रीजन है ustc का। इसके बाद आप लोगों को बहुत बड़ा पहले डंप दिखाई देता है, फिर बहुत बड़ा पंप दिखाई देता है, फिर अचानक से मार्केट टूट जाती है 24 घंटे में और फिर अचानक से मार्केट जो बढ़ जाती है। दोस्तों ये है ट्रेडिंग मैनिपुलेशन। यहां पर चार्ट एनालिसिस काम नहीं करते हैं, क्योंकि अगर चार्ट एनालिसिस काम करते तो Terra Classic LUNC के अंदर काफी बड़ा पंप था जो और बड़ा दिखाया जा रहा था। ट्विटर पर वन डॉलर, एक सौ उन्नीस डॉलर, बहुत सारे ऐसे प्राइस दिखाए जा रहे हैं। लेकिन एग्जैक्टली आप देखिए कि Terra Classic में जब 25, 30, 50% तक का प्रॉफिट मिला तो जो ऑलरेडी बड़े इन्वेस्टर्स हैं, बड़ी वेल्स हैं, उन्हें 50% के हिसाब से बहुत बड़ा बेनिफिट हुआ। Definitely they are going to sell. और जैसे ही एक बहुत बड़े अमाउंट में सेलिंग होती है ट्रेडिंग के टर्म में तो प्राइस गिरता है। सेम वही ट्रेडिंग मैनिपुलेशन हुई है। अब इस ट्रेडिंग मैनिपुलेशन से आज आप प्लीज समझने की एक पॉइंट तो जरूर कोशिश कीजिए। जो बार-बार लोग मेरे से कमेंट करते रहते हैं ना कि क्या हमें अब बेच देना चाहिए, क्या अभी हमें खरीद लेना चाहिए, इस पर्टिकुलर चीज से समझिए। देखिए, Terra Classic का प्राइस आज से 24 घंटे पहले, यानी कि अभी से लगभग 18 से 22 घंटे पहले जो एक्चुअल टाइम है, Terra Classic आपको डंप दिखाई दिया। उससे पहले आप लोगों को Terra Classic में पंप दिखाई दे रहा था। मूवमेंट जो है न्यूज के हिसाब से, जो न्यूज सेंटीमेंट है वो बुलिश है। इट मींस कि Terra Classic के अंदर एक रिकवरी जोन डेफिनेटली बहुत बड़ा बन सकता है। लेकिन जब एक 30, 35, 40, 50% का पंप आपको दिखाई देता है, उस टाइम पर मेरे हिसाब से प्रॉफिट को बुक करना चाहिए। और ध्यान रखिए, जैसे ही आप लोग प्रॉफिट बुक करते हैं तो आपके कुछ ना कुछ अमाउंट ऑफ टोकन भी कम होते हैं। तो जैसे ही आपको प्राइस दोबारा से डंप दिखता है, आपको उस पर्टिकुलर टाइम पर उतने सेम अमाउंट ऑफ टोकन को एटलीस्ट बाय कर लेना चाहिए। अब इसको मैं एक प्रॉपर रीजन से भी समझाता हूं जो एग्जैक्टली अभी मैंने फॉलो किया। मैंने बाइनेंस के ऊपर अप्रॉक्स 1.5 मिलियन टेरा LUNC को होल्ड करके रखा हुआ है, यानी कि 15 लाख के आसपास। 15 लाख का प्राइस कल तक जो है वो लगभग 15 से 16 हजार के बीच में पहुंच चुका था। मैंने क्या किया, 0.5 मिलियन यानी कि 500 के 5 लाख जो LUNC है उसको सेल आउट किया, अपना प्रॉफिट थोड़ा सा बुक कर लिया। अब मेरे पास टोटल 15 लाख है। जैसे ही मैंने टेरा LUNC में 20-30% का डंप देखा कल, मैंने दोबारा से उन 5 लाख टोकन को बाय कर लिया। तो जो मेरा प्रॉफिट बना लगभग 1500 से 1800 या 2000 रुपए का, वो प्रॉफिट अब मेरा साइड में आ गया और मेरे पास 15 लाख टोकन दोबारा से आ गए। इसमें एक चीज जो है वो हमेशा डाउट में रहती है कि अचानक से अगर बहुत बड़ा पंप आ गया तो हम लोग टोकन को शायद बाय ना कर पाए। देखिए दोस्तों, ट्रेडिंग में ये रिस्क हमेशा होता है, क्योंकि कहीं ना कहीं पर ट्रेडर जो होते हैं वो फ्रीक्वेंटली बाय और सेल के ऑप्शन को हमेशा राइट मानते हैं, तो वो डेली बाय और सेल करते हैं, देखते रहते हैं जो न्यूज है, जो सेंटीमेंट्स है, जो चार्ट बता रहा है। लेकिन जो इन्वेस्टर है वो एक लॉन्ग टर्म तक असेट्स को होल्ड करके रखता है। तो यहां पर अब आपको ना सबसे पहले तो यह समझना है कि आप ट्रेडर का बिहेवियर रखते हो या आप इन्वेस्टर वाला बिहेवियर रखते हो। अगर आपका दोनों मिक्सअप बिहेवियर है तो ये स्ट्रेटेजी मेरे हिसाब से ठीक है, क्योंकि मैंने पूरे सेल नहीं किए, आधे से मेरा प्रॉफिट निकल रहा था, मैंने पहले आधे को सेल कर दिया, फिर अचानक से 15-20% का जब डंप दिखाई दिया, मैंने दोबारा उतने अमाउंट का टोकन बाय किया। लेकिन कहीं ना कहीं पर अगर मैं पूरे प्रॉफिट वाले अमाउंट का टोकन बुक करता हूं तो वो 15 लाख की जगह 18-19 लाख हो जाते। मुझे 15 लाख ही रखने थे, 1.5 मिलियन LUNC रखने थे। तो मैंने क्या किया, अपना 1000 या 2000 रुपए के आसपास का प्रॉफिट बुक कर लिया और 5 लाख टोकन जो है दोबारा से बाय कर लिए। अब वो दोबारा से 20 से 25% के पंप में है। ऐसी सिचुएशन हर बार नहीं होती है, क्योंकि अचानक से जो बुल मार्केट का ट्रेंड होता है वो ऊपर जाता है। ऐसे केस में एक रिस्क जरूर होगा कि आपकी जो अमाउंट ऑफ टोकन होगा वो कम हो जाएगा, लेकिन अल्टीमेटली वी वांट प्रॉफिट, तो प्रॉफिट मेरे हिसाब से काफी अच्छा निकलता है। इस टाइम पर टेरा कम्युनिटी के साथ पॉजिटिव सेंटीमेंट चल रहे हैं, न्यूज पॉजिटिव है, चार्ट एनालिसिस को आप लोग साइड में रख दीजिए। अब जब तक ये न्यूज आपको पॉजिटिव सेंटीमेंट के साथ दिखाई देगी, पंप और डंप चलता रहेगा, बिकॉज पंप जब भी होता है लार्ज अमाउंट ऑफ क्वांटिटी को सेल किया जाता है, डंप आता है, दोबारा से बाय किया जाता है। आपको भी एज अ स्मॉल इन्वेस्टर ऐसा ही सोचना चाहिए, ऐसी स्ट्रेटजीज को बनाना चाहिए। अदरवाइज टेरा लूना इकोसिस्टम की तरफ से जो न्यूज एंड सेंटीमेंट है वो अभी फिलहाल बुलिश सेंटीमेंट दिखाई दे रहे हैं। अब हम बात करते हैं इसी वीडियो में Floki Inu की। Floki Inu जिसमें लास्ट 24 आवर के अंदर आप लोगों को एक डिसेंट पंप तो दिखाई नहीं दे रहा है कंपैरेटिवली तो जो Floki Inu ने अपनी 5 ट्रिलियन सप्लाई के बाद हमें प्राइस दिया था। अब इसका अगर हम आज की डेट में ऑल टाइम हाई चेक कर रहे हैं तो डबल जीरो में 28 तक ऑल टाइम हाई गया था 2021 में और ऑल टाइम जो लो गया था वो कहीं ना कहीं पर 2021 में था। 2021 आप लोग जानते हैं bitcoin हॉल्विंग 2020 में हुई थी। 2020 के बाद 2021 में एक अच्छा बुल रन आया था। उस बुल रन में Floki Inu का प्राइस ऑल टाइम हाई में 0.028 यानी कि सिंगल जीरो तक गया था और अब ये डबल जीरो पे 2600 की सीरीज पे रखा हुआ है। लेकिन Floki Inu के अगर आप लोग ट्विटर पर फोकस करें तो Floki Inu ने ऑलरेडी काफी टाइम से अपने इकोसिस्टम के जो दूसरे प्रोजेक्ट हैं उसके ऊपर फॉलो अप करना शुरू कर दिया है और वो है दोस्तों टोकन एफआई। हालांकि Floki Inu ने अपने इकोसिस्टम के अंदर काफी अच्छी यूटिलिटीज को ऐड कर लिया है, जैसे Floki FI जिसको हम लोग Floki लोकर भी बोलते हैं, जहां पर आज स्टेकिंग एक बहुत बड़ा ऑप्शन बन चुका है और बहुत सारे प्रोजेक्ट्स के लिए Floki Inu एक काफी मेजर यूटिलिटी डेफिनेटली बना रहा है। सो इस टाइम पर आप देखिए कि Floki Inu अपने इकोसिस्टम में जो मेजर टोकन है उस पर फोकस कर रहा है। टोकन एफआई के साथ साथ Floki Inu के अंदर प्राइस मूवमेंट आना डेफिनेटली बनता है। कई वीडियोस में आप लोगों ने इन्फ्लुएंसर की ये भी सुना होगा, they are expecting के नेक्स्ट बुल रन में Floki Inu 2, 4, 5 सेंट का भी चला जाए। मैंने भी आपको 2-3 वीडियो में बोला है। तो ओवरऑल अगर आज हम Floki Inu की सस्टेनेबल ग्रोथ मूवमेंट को देख रहे हैं, चार्ट को नहीं देख रहे हैं, न्यूज सेंटिमेंट को देख रहे हैं, जो इकोसिस्टम Floki Inu regular develop कर रहा है उसको देख रहे हैं, तो नेक्स्ट बुल रन में डेफिनेटली हम 3 से 5 सेंट के बीच में Floki Inu का प्राइस डेफिनेटली एक्सेप्ट कर सकते हैं। उसका सबसे बड़ा रीजन है Floki Inu meme cryptocurrency culture का टोकन होने के बावजूद भी जो उसने more than trillions of supply burn की है वो एक बहुत बड़ा इंपैक्ट डाल चुकी है। And Floki Inu is not only about meme, अगर आप कैटेगरी भी चेक करें तो कहीं ना कहीं पर पी टू ई ऑप्शन भी है और कहीं ना कहीं पर आज Floki Inu में एक तरीके से वीसी भी एड ऑन हो चुके हैं, डीडब्ल्यूएफ लैब्स पोर्टफोलियो बन चुका है। इंडस्ट्री की बात करें तो Floki Inu मीम के बावजूद गेम एफ आई गेमिंग में भी आ चुका है और मीम में तो स्टार्टिंग से है। प्लेटफॉर्म डेफिनेटली बीएनबी चेन है, but don't worry about Floki Inu इस टाइम पर अपना इकोसिस्टम रेगुलर डेवलप कर रहा है। फ्यूचर के प्रोस्पेक्ट से P to E option, metaverse option और कहीं ना कहीं पर वीसी और हो सकता है आने वाले टाइम में Floki Inu को और ज्यादा पोर्टफोलियो ऐड करने का मौका भी मिले। तो कहीं ना कहीं पर Floki आज एक मूवमेंट बेस्ड टोकन है, गेम एफ आई बेस्ड प्रोजेक्ट है, पी टू ई बेस्ड प्रोजेक्ट है because of their superb game जो ऑलरेडी ग्लोबली इस टाइम पर अडॉप्ट होती जा रही है। और इधर से Floki Inu अपने इकोसिस्टम को दूसरे प्रोजेक्ट टोकन एफ आई प्रोजेक्ट की हेल्प से ग्रोथ भी दिला रहा है डे बाय डे। सो इस हिसाब से नेक्स्ट बुल रन में हम लोग Floki Inu के प्राइस को काफी अच्छे बड़े मूवमेंट पर देख पाएंगे। रिसेंटली पंप और डंप की जो स्टेज है वो आप लोग जानते हैं, जब न्यूज और सेंटिमेंट्स आते हैं, जब बुलिश न्यूज आती है तो उस हिसाब से पंप और डंप होता है। लार्ज क्वांटिटी, आप ट्रेडिंग का ये एथिक्स हमेशा फॉलो करके चलिए, किसी भी आप मार्केट में, चाहे फॉरेक्स में है, चाहे स्टॉक मार्केट में है, चाहे crypto मार्केट में है, जब एक अच्छा पंप मिलता है किसी प्रोजेक्ट में तो जो लार्ज अमाउंट ऑफ टोकन होते हैं, लार्ज अमाउंट ऑफ प्रोजेक्ट्स होते हैं, टोकन्स होते हैं, कॉइन्स होते हैं, असेट्स होती हैं, उनको सेल आउट किया जाता है because of profit. एक बहुत बड़ा डंप आता है, सेम आज आप bitcoin इथेरियम में भी देख रहे हैं, एक डंप आता है और उस डंप के बाद थोड़ा सा सस्टेनेबल मूवमेंट के बाद दोबारा से पंप आता है और दोबारा से अच्छे बुलिश सेंटीमेंट बनते हैं। तो इन स्ट्रैटेजीज को मेरे हिसाब से प्रॉपर फॉलो कीजिए, स्पेशली उन प्रोजेक्ट में जो सस्टेनेबल मूवमेंट के साथ रेगुलर crypto मार्केट में नए से नए अपडेट और इकोसिस्टम के अंदर नए से नए यूटिलिटी एड ऑन करने की हमेशा कोशिश करते हैं। सो Terra Classic LUNC और Floki Inu, इन्हीं के दोनों बेस्ट एग्जाम्पल बनते हैं। लेकिन आज दोस्तों इन दोनों प्रोजेक्ट के अलावा मैं आप लोगों के साथ cryptocurrency मार्केट में जो एक नया रेवोल्यूशन काफी टाइम पहले से स्टार्ट हो चुका है उसके बारे में भी कुछ डिस्कस करने आया हूं। वो रेवोल्यूशन है दोस्तों bitcoin ऑर्डिनल, या आप बात करें bitcoin लेयर 2। देखिए, जब से ब्लॉकचेन टेक्नोलॉजी की शुरुआत हुई है तो जो सबसे पहली कैटेगरी फाइनेंस इकोसिस्टम में, या आप बोले फाइनेंस डोमेन में, क्योंकि ब्लॉकचेन टेक्नोलॉजी का जो फाइनेंस डोमेन है या फाइनेंस जो सबसे बड़ा यूज केस है उसका ही बेस्ट एग्जांपल है crypto. ब्लॉकचेन टेक्नोलॉजी की शुरुआत स्टार्टिंग से माइनेबल प्रोजेक्ट bitcoin में हुई, इसलिए आज हम लोग जो ट्रूली डिसेंट्रलाइज प्रोजेक्ट मानते हैं crypto मार्केट में वो bitcoin मानते हैं। इथेरियम भी पूरी तरीके से डिसेंट्रलाइज नहीं है, क्योंकि कहीं ना कहीं पर कुछ ऐसी पावर्स हैं जो इथेरियम पर कंट्रोल करती हैं। तो जो प्योर डिसेंट्रलाइजेशन है वो bitcoin है। और bitcoin जो है कहीं ना कहीं पर, अगर मैं इथेरियम के टर्म में बात करूं तो जिसे हम ERC-20 स्टैंडर्ड समझते हैं, ओके, उसके कंपैरेटिवली bitcoin का एक स्टैंडर्ड है। बट bitcoin की जो सबसे बड़ी प्रॉब्लम थी, प्रॉब्लम क्या, एक जो स्केल अप की सॉल्यूशन की एक जो नहीं था bitcoin में, जो इथेरियम में भी बाद में आया, एक नया स्टैंडर्ड डेवलप हुआ ERC 721, जिसको हम इथेरियम बेस्ड ब्लॉकचेन में जो ओपन सी है, जिसमें हम लोग NFTs को मिंट करते हैं, NFTs को स्टोर करते हैं इथेरियम वॉलेट में, तो उसको हम लोग स्टैंडर्ड में ERC 721 बोलते हैं। तो देखिए, इथेरियम जो है स्मार्ट कॉन्ट्रैक्ट बेस्ड टेक्नोलॉजी है, smart contract technology based blockchain आप ऐसे भी बोल सकते हैं। इथेरियम ब्लॉकचेन के बाद अगर मैं लेयर 1 में बात करूं तो बीएनबी आया, बीएनबी भी कहीं ना कहीं पर स्मार्ट कॉन्ट्रैक्ट बेस्ड है। तो इथेरियम और बीएनबी चेन बेस्ड जितने भी प्रोजेक्ट्स आते हैं, they are going to write their smart contract. Smart contract write करना जरूरी है। लेकिन bitcoin जो है, bitcoin स्टार्टिंग से ही ब्लॉकचेन टेक्नोलॉजी का फाइनेंस डोमेन का सबसे बेस्ट माइनेबल एग्जाम्पल था। तो यहां पर कोई स्मार्ट कॉन्ट्रैक्ट राइट नहीं किया गया था। अब bitcoin की लेयर 2 की बातें काफी टाइम से आप लोग मार्केट में सुन भी रहे हैं, जिसको हम लोग bitcoin ऑर्डिनल बोलते हैं। अगर आप इसके स्टैंडर्ड की टर्म में बात करो तो वो BRC-20 बन चुका है। जैसे इथेरियम का ERC-20 है, बाइनेंस का BEP-20 है, ऐसे ही bitcoin ordinals का है BRC-20। अब BRC-20 बेस जो रेवोल्यूशन है उसमें जो पहले दो इस टाइम पर मेजर प्रोजेक्ट बनते हैं, ordi जिसको ऑर्डिनल बोलते हैं, the standard one, the class one जो सबसे पहले स्टार्ट हुआ था bitcoin ऑर्डिनल में, ऑलरेडी बाइनेंस में लिस्टिंग पा चुका है। और सेकंड जो बनता है वो है oxbt। आने वाले टाइम में bitcoin ordinals के अंदर भी हम एक नया रेवोल्यूशन देख सकते हैं। लेकिन रिसेंटली अगर मैं कुछ टाइम पहले की बात करूं तो जो bitcoin ordinals बेस्ड प्रोजेक्ट है ना, इन प्रोजेक्ट का कोई यूज केस नहीं होता। They are just going to develop on bitcoin chain या bitcoin इकोसिस्टम का ये पार्ट बन जाते हैं। जैसे अगर हम बात करें जो ordinals वॉलेट है, ठीक है, देखिए मैं सबसे पहले आपको ओपन करके दिखाता हूं, ordinals wallet dot com, okay, BRC-20 या bitcoin ordinals बेस आप कोई भी प्रोजेक्ट देखते हो तो ये देखिए, ये ordinals वॉलेट डॉट कॉम है, जहां पर आप अपना bitcoin बेस्ड टोकन भी जनरेट कर सकते हो, मिंट कर सकते हो, कंप्लीट मार्केट भी देख सकते हो। तो देखिए ये मैंने आपके सामने मार्केट ओपन किया है, ये है bitcoin ordinals मार्केट। जो ये सारी आपके सामने ये जो टोकन आपको दिखाई दे रहे हैं, ये है सब bitcoin इकोसिस्टम बेस्ड NFTs, जिसको आप लोग ordinals NFT भी बोल सकते हो, ठीक है। यहीं पर आप देखिए BRC-20, तो ये BRC-20 बेस्ड जो पर्टिकुलर ordinals वॉलेट के ऊपर मिंट किए गए हैं, ये वो प्रोजेक्ट है। इन्हीं प्रोजेक्ट में से काफी प्रोजेक्ट आपको यहां दिखाई देते हैं। लेकिन ना अभी रिसेंट टाइम तक जो bitcoin ordinals बेस्ड प्रोजेक्ट है, जो कहीं ना कहीं पर बोला जाता है कि bitcoin की लेयर के ऊपर मिंट किए जा रहे हैं, bitcoin का लेयर 2 है, bitcoin ordinals है, BRC-20 इसका स्टैंडर्ड है, बट यहां पर ना कोई यूज केस नहीं है। तो इस केस में हम लोग मान सकते हैं कि इनकी वर्थ ना बढ़े। लेकिन जैसे हम ordinals को देखते हैं तो ordinals ऑलरेडी वर्ल्ड की लीडिंग एक्सचेंज पर आ चुका है, बाइनेंस पर आज ट्रेड होता है और काफी अच्छी वर्थ वैल्यू है। oxbt जो स्टार्टिंग से ही, मैंने शायद कल वाली वीडियो में भी आपको बोला था, oxbt ordinals जो स्टार्टिंग से काफी बड़ा मूवमेंट लेकर आया, और अगर ऑल टाइम हाई की बात करें तो अट्ठावन सौ रुपए तक इसका ऑल टाइम हाई गया और लो देखो सिर्फ बत्तीस पैसे। तो कहीं ना कहीं पर ना ट्रेडिंग का इंपैक्ट इन पर भी आ सकता है। लेकिन कल मैंने अपने ट्विटर हैंडल पर एक न्यूज भी आपके साथ शेयर की है। अब वो न्यूज पर सबसे पहले फोकस करते हैं, और अगर आप लोगों ने मेरे साथ ट्विटर पर अभी तक नहीं जुड़े हो तो मेरे साथ ट्विटर पर जरूर जुड़िए, क्योंकि कुछ ऐसी न्यूज होती हैं जो मैं टाइम टू टाइम शेयर करता रहता हूं। वो न्यूज है माय फ्रेंड्स ये वाली, देखिए, check it out, Z K zero knowledge space just announce for BRC twenty. इससे पहले मैंने एक ट्वीट आउट किया था, Z K space announces expansion into BRC twenty ecosystem. अब अगर आप लोग जेड के स्पेस ना समझ पा रहे हो तो मैं आपको बता देता हूं, जेड के जो zero knowledge proof of security है या जो जीरो नॉलेज प्रूफ है, जिसको आप लोग जेड के रोल अप टेक्नोलॉजी भी बोल सकते हैं, ये टेक्नोलॉजी रेवोल्यूशन लाने वाला लेयर टू सॉल्यूशन का हमारा Indian project Polygon Matic, Polygon blockchain है। ओके, मतलब इथेरियम की जो प्रॉब्लम्स थी, स्केलेबिलिटी का जो इशू था इथेरियम में, उसका जो सॉल्यूशन है वो पॉलीगॉन मैटिक लेकर आया। पॉलीगॉन मैटिक के बाद एल टू आज बहुत सारी ब्लॉकचेन है, ए आर बी ट्रम है, ऑप्टिमिज्म है, और मैं कई वीडियो में आपको इसको बता चुका हूं। लेकिन bitcoin का जो सॉल्यूशन आया वो आया BRC-20, उसका स्टैंडर्ड बना, और bitcoin ordinals इसमें ordi एक स्टैंडर्ड प्रोटोकॉल बना, और बहुत ही जल्दी उसको वर्ल्ड की लीडिंग एक्सचेंज में लिस्टिंग भी मिल गई। अगर मैं आज भी चेक करूं तो ordi की लिस्टिंग क्या वर्ल्ड की और लीडिंग एक्सचेंजेस में है, तो ऑलरेडी बाइनेंस पर यह कंफर्म है। मार्केट सेक्शन में हम चलें तो फोर्थ नंबर में कुकॉइन में है, bybit में भी है, कहीं ना कहीं पर क्रैकन और कॉइनबेस, क्योंकि they both are from belongs to USA, तो वहां पर कुछ नंबर ऑफ सिक्योरिटी पैरामीटर्स होते हैं, तो उन सिक्योरिटी पैरामीटर्स के बाद ही एक्सचेंजेस में लिस्टिंग मिलती है, और एक लिक्विडिटी का भी बहुत बड़ा पॉइंट रहता है। तो कॉइनबेस और क्रैकन में बेशक ये नहीं हो, लेकिन वर्ल्ड की लीडिंग एक्सचेंज बाइनेंस जो ट्रेडिंग वॉल्यूम में एक बहुत बड़ा इंपैक्ट रखती है, और उसके बाद कुकॉइन, bybit टॉप की फाइव में से तीन एक्सचेंज पर ऑलरेडी bitcoin के ऑर्डिनल स्टैंडर्ड को लिस्टिंग मिली है। अब इस लिस्टिंग का इंपैक्ट देखिए, अब जो जीरो नॉलेज प्रूफ है, जो जेड के रोल अप टेक्नोलॉजी है, उसको BRC-20 इकोसिस्टम में भी एक्सपेंड करने की बात की जा रही है। It means roll up करने की बात की जा रही है। हो सकता है आने वाले टाइम में आपको एक नया रेवोल्यूशन दिखाई दे, जो bitcoin ordinals बेस्ड प्रोजेक्ट है, उस ordinals बेस्ड प्रोजेक्ट के अंदर आपको जेड के रोल अप के बिहाफ पर नए यूज केस डेवलप होता दिखाई दे, क्योंकि पॉलीगॉन ने जब से एक सेपरेट जेड के रोल अप या जेड के स्पेस बनाया है, पॉलीगॉन की वर्थ आने वाले टाइम में बहुत बड़ी बनाई बताई जा रही है। सो, अब ये जीरो नॉलेज प्रूफ को अगर कहीं ना कहीं पर bitcoin ordinals में ऐड किया जाता है, ये थोड़ी सी टेक्निकल चीज है बट समझने की कोशिश जरूर कीजिएगा।
प्राइस मूवमेंट भी बहुत बड़ा आएगा, टेक्नोलॉजी के अंदर भी एक बहुत बड़ा रेवोल्यूशन दिखाई देगा। उसका रोड मैप भी जेड के स्पेस ने कहीं ना कहीं पर डिस्प्ले कर दिया है और उस रोड मैप के अकॉर्डिंग जो अभी प्रेजेंट टाइम चल रहा है क्वार्टर फोर ऑफ 2023, हम लोग ऑलरेडी सेकंड लास्ट मंथ में है, दो दिन अभी रहते हैं आज का और कल का, और उसके बाद से हम लास्ट मंथ में आ जाएंगे 2023 के, यानी कि ऑलरेडी अक्टूबर नवंबर दिसंबर से ये प्रोजेक्ट या ये प्रोस्पेक्ट या ये एक्सपेंशन स्टार्ट हो चुका है। यानी कि क्वार्टर फर्स्ट और सेकंड, यानी कि आने वाले 2024 के पहले जो छह महीने होंगे, जो जेड के स्पेस है, जो जेड के रोल अप टेक्नोलॉजी है, वो कहीं ना कहीं पर BRC-20 इकोसिस्टम में या BRC-20 के अंदर अपना एक्सपेंडेशन करेगी। It means कि आने वाले फ्यूचर में हमें ordinals में भी इंपैक्ट दिख सकता है और जो कॉइन मार्केट कैप है, आप ये BRC-20 कैटेगरी देखते हैं जिसको हम लोग bitcoin ordinals बेस्ड स्टैंडर्ड या bitcoin ऑर्डिनल कैटेगरी बोलते हैं या bitcoin की लेयर टू NFT कैटेगरी बोलते हैं, इनमें भी कुछ प्रोजेक्ट के अंदर आपको फोकस देखने का मौका मिलेगा और काफी अच्छा रेवोल्यूशन बताया भी जा रहा है। सो ओवरऑल एक नया स्टैंडर्ड काफी टाइम से एड ऑन हो चुका है, लेकिन शायद लोग अभी BRC-20 पर ध्यान नहीं देते हैं because there is no use case. लेकिन जब कल मैंने जेड के स्पेस की अनाउंसमेंट देखी है जो ऑलरेडी क्वार्टर फोर 2023 से स्टार्ट हो चुकी है, सो मुझे ऐसा लगता है कि आने वाले टाइम में हमें एक बहुत बड़ा रेवोल्यूशन दिखाई देने वाला है bitcoin ordinals के रूप में। जैसे जब इथेरियम ब्लॉकचेन आई थी तो किसी ने नहीं सोचा था कि इथेरियम ब्लॉकचेन बेस इतने नंबर ऑफ टोकन जनरेट हो जाएंगे, बट आज आप देखिए Ethereum blockchain smart contract base world की नंबर वन लेयर वन ब्लॉकचेन बना हुआ और इथेरियम बेस्ड प्रोजेक्ट को हम सस्टेनेबल ग्रोथ के मूवमेंट मानते भी हैं। और लेयर टू में जितने भी टॉप मोस्ट प्रोजेक्ट हैं, फिर चाहे आप बोन की बात करो, पॉलीगॉन मैटिक की बात करो, आर्बिट्रम की बात करो, मेंटल की बात करो, आईएमएक्स की बात करो, ऑप्टिमिज्म की बात करो, जितने भी लेयर टू सॉल्यूशन के प्रोजेक्ट आए हैं, दे आर फोकसिंग ऑन कि इथेरियम के लेयर वन में जो प्रॉब्लम है उन्हीं को स्केलेबल करना, उन्हीं का सॉल्यूशन निकालने के लिए लेयर टू सॉल्यूशन मार्केट में आया है। तभी शायद इथेरियम बेस्ड जब शिबा इनू डेवलप किया गया होगा तो इथेरियम के जो फाउंडर है विटालिक बुटेरिन, उन्होंने एक लार्ज क्वांटिटी शिबा इनू का बर्न करके इथेरियम ब्लॉकचेन को बहुत बड़ी सपोर्ट दी थी, जिसका सबसे बड़ा जो मूवमेंट है वो शिबा इनू इकोसिस्टम के लिए बोन बनता है। तो दोस्तों कहीं ना कहीं पर जो इथेरियम में आज से पांच सात साल पहले हुआ था वो मुझे कहीं ना कहीं पर आज होता दिखाई दे रहा है bitcoin ऑर्डिनल लेयर टू स्टैंडर्ड में, और उसके जो प्रोजेक्ट है स्पेशली ordi काफी बड़ा बन सकता है अगर ये रेवोल्यूशन जेड के रोल अप जो रेवोल्यूशन है वो bitcoin ordinals के अंदर एक्सपेंड मोड में आया तो। सो, ये चीजें जो है ये आपको मार्केट में टाइम टू टाइम जरूर देखनी चाहिए, कोई नया रेवोल्यूशन, कोई नई कैटेगरी, कोई नया चेंजेस और कुछ आने वाले टाइम में। अगर इसको टेक्निकल टर्म में समझें तो एक नई टेक्नोलॉजी एड ऑन होने जा रही है BRC-20 स्टैंडर्ड में, और उस टेक्नोलॉजी के एड ऑन होने से जो bitcoin ऑर्डिनल बेस्ड प्रोजेक्ट है उनमें नया यूज केस ऐड होगा, तो हमें BRC-20 टोकन के अंदर भी काफी अच्छी मूवमेंट दिखाई देना शुरू हो सकती है अकॉर्डिंग टू माय नॉलेज. लेकिन आने वाले छह महीने में जब 2024 के पहले छह महीने में जो क्वार्टर सेकंड जब कंप्लीट होगा, तब ये एक्सपेंशन मोड किस लेवल तक आया है BRC-20 इकोसिस्टम में, तब हम शायद इसको पूरी और डिटेल तरीके से समझ पाए। और कुछ प्रोजेक्ट जब हम देखेंगे ना BRC-20 के बढ़ते हुए, तो डेफिनेटली हम लोगों का इंटरेस्ट भी बनना स्टार्ट होगा, फिर शायद हम लोग BRC-20 में ध्यान दें। लेकिन ये मौका है इस टाइम पर BRC-20 को प्रॉपर तरीके से समझने का। So overall I can say कि इस टाइम पर एक नया रेवोल्यूशन मार्केट में एड ऑन हो चुका है bitcoin ट्रूली सेंट्रलाइज डिसेंट्रलाइजेशन के रूप में। Just focus on it, but please keep it in mind, invest करने से पहले, ट्रेड करने से पहले, कुछ भी टोकन, किसी भी टोकन को बाय करने से पहले ध्यान रखिएगा, you are in the highly volatile market. So if you want to buy, if you want to start, if you want to trade in crypto, please do your own research first. Thank you so much for watching this video and, and do subscribe Crypto Marg YouTube channel for more updates. Thank you so much.